भैया एनटीए ने हमारे साथ कर दिया है धोखा। एनटीए ने भैया डिलीटेड टॉपिक्स के अंदर से क्वेश्चन हम लोगों से पूछ लिया। अब अगर मैं NEET 2024 को छोड़ करके NEET 2025 की तैयारी शुरू कर रहा हूं तो मुझे क्या करना होगा? क्या मुझे पुरानी NCERT पढ़नी होगी? क्या मुझे नई NCERT पढ़नी होगी? क्या मुझे सब कुछ कवर करना होगा? डिलीटेड टॉपिक को डिलीटेड ना मान के पढ़ना होगा? तो बेटा मैं आज आपके सामने इसी समस्या का समाधान लेकर के आ गया हूं कि कौन से ऐसे डिलीटेड टॉपिक हैं जिन्हें आपको पढ़ने की आवश्यकता है और जिन्हें आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो बेटा मैं आप लोगों को बेटा ऐसे टॉपिक्स बताने वाला हूं जो कैसे टॉपिक हैं जो आप लोग पढ़ते हुए जाएंगे, भले वो डिलीटेड कर दिए हैं एनटीए ने, लेकिन आपको पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद क्यों भैया ऐसे टॉपिक को क्यों पढ़ना जरूरी? क्योंकि बेटा वो ओवरलैप टॉपिक होते हैं। अब ओवरलैप टॉपिक क्या होता है, सबसे पहले अपन इस चीज को समझ लेते हैं कि भैया क्या होता है overlap topic. Topic is deleted, topic deleted है, लेकिन क्या हो गया भैया कि वो जो टॉपिक डिलीट कर दिया गया है उसका application, the other topics may have the application of that topic, मतलब वो टॉपिक का इन्वॉल्वमेंट दूसरे टॉपिक्स के अंदर होगा। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, जैसे हमारे पास बॉयंट फोर्स होता है तो बॉयंट फोर्स डिलीटेड है, लेकिन बेटा अगर आपको टर्मिनल वेलोसिटी पता करनी है तो आपको बेटा एमजी ऊपर की तरफ बॉयंट फोर्स और फिर विस्कस फोर्स, तो आपको बेटा बॉयंट फोर्स का बेसिक्स पता होना चाहिए, अदरवाइज आप विस्कोसिटी नहीं निकाल सकते। तो बॉयंट फोर्स और विस्कोसिटी के लिए, विस्कोसिटी के लिए बॉयंट फोर्स कैसा हो गया, एक ओवरलैप टॉपिक हो गया, मतलब वो है डिलीटेड लेकिन आपको आना चाहिए। तो बेटा बॉयंट फोर्स के ऊपर सीधा क्वेश्चन भी फ्यूचर में देखने को मिल सकता है, बिल्कुल मिल सकता है। क्यों मिल सकता है? क्योंकि बेटा बॉयंट फोर्स आपको पहली बात तो नाइन्थ क्लास में पढ़ा दिया गया था। दूसरी बात बेटा यहां पर बॉयंट फोर्स जो है, बॉयंट फोर्स जो है वो आपको विस्कोसिटी में यूज करने को आ ही रहा है। क्लियर है गाइस? तो इसी तरह के टॉपिक को ओवरलैप टॉपिक बोल रहे हैं। तो बॉयंट फोर्स के अलावा मैं पांच और ऐसे टॉपिक आप लोगों को बताने वाला हूं जो टॉपिक्स ऑल्दो डिलीटेड हैं लेकिन हम पढ़ते हुए जाएंगे। अब आपको सिलेबस का अगर आइडिया नहीं है तो सिलेबस के लिए बेटा मैंने एक सेशन ऑलरेडी बना चुका हूं, मैं लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में लगवा दूंगा। कंप्लीट सिलेबस जो फिजिक्स का है आप जरूर अपने पास रखें, एकदम ऑथेंटिक, एकदम प्योर, एकदम सही सटीक तरह से कंपैरिजन करके बताया। जैसे देखिए यहां पर मैंने आप लोगों को बोला कि motion of centre of mass is a deleted topic, शायद आपको पता भी ना हो। ये मुझे कैसे पता चला कि बेटा यहां पर देखिए दो साल के मैंने कंपैरिजन करा, ओल्ड वाला और न्यू वाला। जब मैंने दोनों चीजों का कंपैरिजन यहां पर करा तो मुझे दिखा कि भैया मोमेंटम कंजर्वेशन यहां पर नहीं लिखा है, उसके बाद motion of centre of mass भी पुराने वाले में लिखा है, यहां पर नहीं लिखा है। ऑल्दो बेटा यहां पर से यहां तक आने पर motion of centre of mass और हमारा मोमेंटम कंजर्वेशन लिखा हुआ नहीं है, लेकिन हमें इसे छोड़ नहीं देना है, हमें इसे करते हुए जाना है, हम इसे डिलीटेड नहीं मानेंगे। ये एक पहला टॉपिक हो गया। इसी तरह का दूसरा टॉपिक हमारे पास है बेटा elastic potential energy. Elastic potential energy में नीट ने पिछले कुछ सालों में कई बार क्वेश्चन पूछे हैं। अब यहां पर इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी को डिलीट कर दिया है, तो यहां पर देखोगे बेटा पॉइजन्स रेशो और इलास्टिक एनर्जी is deleted. तो आप जब ध्यान से देखेंगे बेटा तो यहां पर पॉइजन रेशो आप यहां देखेंगे तो पॉइजन रेशो डिलीटेड है, ठीक है, यंग्स मॉड्यूलस, मॉड्यूलस रिजिडिटी के बाद प्रेशर आ गया।
तो यहाँ पर मॉड्यूलस ऑफ रिजिडिटी तक तो सही है, इसके बाद ये दोनों चीज यहाँ पर से आप देखेंगे तो यहाँ पर से प्रेशर सीधा आ गया, मतलब जो प्रेशर वाली चीज थी वो सीधी आ गई, ये दोनों चीजों को गायब कर दिया गया, मतलब ये दोनों टॉपिक डिलीटेड है। तो पॉइजन रेशो हमारे काम का नहीं है, इसे हम डिलीटेड मानेंगे। लेकिन भैया इलास्टिक एनर्जी के ऊपर नीट ने कई बार क्वेश्चन पूछे हैं, तो इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी के ऊपर फिर से क्वेश्चन आ सकता है, बहुत ज्यादा डिफरेंट है नहीं, स्ट्रेस स्ट्रेन को मल्टीप्लाई करके आधे से डिवाइड करना होता है। तो elastic potential energy per unit volume यहां से निकल जाएगा। ये टॉपिक इज अगेन, हम इसे छोड़ करके जाने वाले नहीं है। इसके बाद अगली चीज देखिए बेटा, हमारे पास आता है alpha beta gamma decay. Clear है? अल्फा बीटा गामा डीके में बेटा डीके के ऊपर क्वेश्चन आए ना आए, बैलेंसिंग के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। ये भी एक ओवरलैप टॉपिक है। कैसे ओवरलैप टॉपिक है मैं आपको बताता हूं। आप जब यहां पर देखेंगे तो अल्फा बीटा और गामा पार्टिकल्स जो होते हैं, रेज होती है, ये सब कुछ डिलीटेड है। आप देखेंगे डीके लॉ, ये सारा की सारा यहां पर देखेंगे आप तो मतलब डीके मतलब डिलीटेड है। लेकिन अल्फा पार्टिकल के बारे में आपको पता होना चाहिए। गामा रेज जब निकलती हैं तो गामा रेज कैसे निकलती है, क्यों निकलती है, ये आपको पता होना चाहिए कि गामा रेज के बारे में हम ईएम वेव में पढ़ रहे हैं। और यहां पर बच जाता है बेटा अल्फा बीटा पार्टिकल। तो बीटा पार्टिकल आपको न्यूक्लियर रिएक्शन, क्योंकि न्यूक्लियर फ्यूजन और फिजन तो है, तो न्यूक्लियर फ्यूजन और फिजन तो आपके साथ भैया डिलीटेड नहीं है, तो न्यूक्लियर रिएक्शंस तो डिलीटेड नहीं है, तो इस वजह से आपको बीटा भी पता होना चाहिए। आपको डीके पता होना हो, अल्फा बीटा, अल्फा गामा और बीटा आपको पता होने चाहिए। आइदर वो केमिस्ट्री में पता हो, फिजिक्स में पता हो, तो ये तीन चीज, अल्फा क्या होता है, बीटा क्या होता है, गामा क्या होता है, और न्यूक्लियर रिएक्शन के साथ ये चीज ओवरलैप होती है। तो अल्फा बीटा गामा डीके का जो लोग बोल रहे हैं कि भैया बाहर से क्वेश्चन आ गया, out of the topic question आ गया, वो न्यूक्लियर रिएक्शन, न्यूक्लियर बैलेंसिंग से आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है गाइस? तो this is also not a deleted topic, पर हम इसे क्या बोलेंगे कि एक ओवरलैप टॉपिक है, तो हमें इसे छोड़ करके नहीं जाना। अल्फा बीटा गामा डीके के बारे में थोड़ा सा अगर हम पढ़ लेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। ठीक है, इसके अलावा एक और चीज हमारे पास आती है कि भैया यहां पर energy band in solid and conductor. तो यहां पर देखें बेटा एनर्जी बैंड इन सॉलिड्स, ठीक है, कंडक्टर, इंसुलेटर एंड सेमीकंडक्टर। तो यहां पर देखो सीधा सेमीकंडक्टर से शुरू कर दिया, ये जितना भी यहां तक दे रखा है ये डिलीटेड है। तो हमें क्या करना है, एनर्जी बैंड्स इन सॉलिड में कंडक्टर इंसुलेटर को कंप्लीट करते हुए चलना है। ये पूरा की पूरा हम एनर्जी बैंड्स को भी कंप्लीट करते हुए चलेंगे। हमें इससे कंडक्शन का अंदाजा होता है, क्यों कंडक्शन होता है, सेमीकंडक्टर्स क्यों कंडक्टिव होते हैं, तो ये वाली चीज को भी हम छोड़ते हुए नहीं जाएंगे, हम इसे भी कवर करते हुए चलेंगे, क्या पता फ्यूचर में आ जाए। ट्रांजिस्टर बेटा पूरा डिलीट है, तो ट्रांजिस्टर के ऊपर हम बिल्कुल चिंता नहीं करेंगे। एक और चीज ऐसा कि ऐसा लास्ट हमारे पास टॉपिक आता है, accuracy and precision. Accuracy and precision बेटा बहुत ज्यादा खतरनाक तो नहीं है, आप देखेंगे ध्यान से पूरा की पूरा फिजिक्स उड़ाया गया है, लेकिन एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन को यहां से गायब करा गया है। लेकिन अंडरस्टैंडिंग जब आप लाना चाहेंगे किसकी, एरर्स की, तो एरर्स की अंडरस्टैंडिंग के लिए accuracy and precision is a very good topic. तो आपको एक्यूरेसी और प्रिसीजन अगर आपको नहीं पता तो आप एरर्स को समझने में आपको थोड़ी सी डिफिकल्टी होने वाली है, तो हम एक्यूरेसी और प्रिसीजन को भी करते हुए चलेंगे। क्लियर है भाई सभी प्राणियों को बहुत अच्छे से? तो मुझे लगता है कि आप सभी को ये वाली इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा सटीक और बहुत ज्यादा काम की लगी होगी। अगर बेटा आपको ऐसी ही इंफॉर्मेशन चाहिए सही सोर्स से, सही जगह से, सही एनालिसिस वाले स्मार्ट लोगों से पढ़ाई करनी है, स्मार्ट टीचर्स को चुनना है, तो स्मार्ट डिसीजन आपको लेना होगा। और ये वाला जो है बेटा कोर्स, ये कोर्स का अगर आप अभी तक चूक चुके हैं तो this price is five triple nine. ये प्राइस बहुत अच्छा है, बहुत अफोर्डेबल है। आगे बेटा इसका प्राइस हाई होने वाला है, ये कोर्स अपना वापस बहुत हाई प्राइस पे चला, तो फाइव ट्रिपल नाइन में you can have this course. आपको टीम मिलने वाली है बहुत ज्यादा टैलेंटेड, बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस, और बेटा ऑनलाइन के ना दिग्गज लोगों की आप लोगों के पास अवेलेबल टीम है। These are the best people. इन्होंने बेटा offline में धमाका मचाया, इन लोगों ने ऑनलाइन में धमाका मचाया, अब ये आप लोगों के पास इतने कम प्राइस में अवेलेबल हैं। तो यूज दिस थिंग. आपको बेटा डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप मेरा कोड ANUP यूज करिए। अगर आप ये यूज करते हैं तो मैं आपकी जिम्मेदारी लूंगा, मैं आपको बेटा एम्स तक, मैं आपको गवर्नमेंट कॉलेज तक पहुंचाने की जिम्मेदारी लेने वाला हूं, मैं आपको पहुंचाऊंगा वहां तक। आपके फिजिक्स के बेटा सबसे ज्यादा दिक्कत फिजिक्स में आती है, फिजिक्स का डाउट क्लियरिंग, फिजिक्स का आपका मेंटरशिप, आपका फिजिक्स का क्वेश्चन का इंप्रूवमेंट, हर एक चीज की जिम्मेदारी मेरे ऊपर होगी। क्लियर जनता? इसके अलावा अगर आप अगर आप और किसी ऑप्शन में जाना चाहते हैं तो plus has all these feature, लेकिन अगर आप आइकॉनिक में जाना चाहते हैं तो फोर्टीन ट्रिपल नाइन का Subscription आपको मिलने वाला है गाइस। देखिए इसमें प्राइस हाइक हुआ है, इसमें प्राइस बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल मस्त आप लोगों को प्राइस मिल रहा है। ये वाला प्राइस एकदम मस्त है, आपको access to all offline batches आप सर्च कर सकते हैं और किसी भी offline बैच को देख सकते हैं। वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगा और प्रिंटेड नोट्स मिलने वाले हैं। I hope this is the best offer. Clear है गाइस? जरूर लीजिए, ANUP कोड यूज करिए, मैं आपको पर्सनली गाइड करूंगा आपकी नीट की जर्नी के लिए। क्लियर है? ओके एवरीवन, आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। दिस इज मी चीकू भैया signing off, bye bye, good night, tata. और ये छह टॉपिक जो मैंने बताया इन्हें जरूर कर लेना।